तीन बार दिल्ली की मुख्यमंतरी रही और दिल्ली कॉंग्रिस के अध्यक्ष श्रीला दिक्षित का निधन हो गया 81 साल की उम्रे में उन्होंने अंतिम सांस ली श्रीला दिक्षित राजधानी दिल्ली में कॉंग्रिस का सबसे भरोसे मन चहरा थी लोगसभा चुनावत 2019 से सर्फ 4 महीने पहले पाटी ने उन्हें फिर से दिल्ली कॉंग्रिस अध्यक्षपत का जिम्मा सौपा था लोगसभा चुनावत 2019 में उन्हें कॉंग्रिस ने उत्तर पूर्वी दिल्ली सीट से चुनावी मैदान पर उतारा था श्रीला दिक्षित का निधन दिल का दौरा पढ़ने से हुआ वो काफी वक्त से बिमार चल रही थी उनका जन्म 31 मार्च 1938 को पंजाब के कपूर थला में हुआ था पुदेश की पहली ऐसी महिला थी जो की लगातार तीन भार मुख्यमंति रही इसके लावा वो केरल के राजपाल का पद भी संभाल चुकी है हालाकि उनका राजनितिक सफर काफी उतार चढ़ा उभरा रहा श्रीला दिक्षित ने अपनी स्कूली पढ़ाई दिल्ली के जीजिस और मेरी स्कूल में की जबकि ग्राजविशन और पोस्ट ग्राजविशन की पढ़ाई दिल्ली के मिरांडा हाउस कॉलेज से की उनकी शादी प्रसिद्य स्वतंतरता सेनानी और पूरो राजिपाल वा केंद्रिय मंत्री मंदल में मंत्री रहे ओमा शंकर दिक्षित के परिवार में हुआ। श्रिला दिक्षित के स्वर्गिय पती विनोध दिक्षित IAS अपसर थे। श्रिला दिक्षित के एक बेटा और एक बेटी है। श्रिला दिक्षित साल 1998 से 2013 तक दिल्ली के मुख्य मंत्री रही। उन्हें साल 2003 में हुए दिल्ली विधान सभाचुनाव में आम आदमी पार्टी के संयोजग अर्विंद केजरिवाल के हातो हार का सामना करना पड़ा था। इसके बाद 11 मार्च 2014 को उन्हें किरल का राजिपाल न्यूट किया गया। हाला कि मई 2014 में केंद्र में भारती जन्ता पार्टी की सरकार बनने के बाद उन्होंने 25 अगस्त 2014 को अपने पत से स्तीफा दे दिया। श्रीला दिक्चित 1984 से लेकर 1989 तक उत्तरपदोईश के कन्योज से लोकसभा सांसद रही। 1986 से 1989 तक वो राजीव गांधी के कैबिनेट में मंत्री भी रही। 1998 में आम चुनाव में दिल्ली की पूर्वी दिल्ली सीट से वो बीजेपी के लाल बिहारी तिवारी से हार गए। इसी साल दिल्ली विधान सभा के लिए हुए चुनाव में कॉंग्रेस उनके नित्रतु में चुनाव जीतने में सफल रही। इसके बाद वो 1998 से लेकर 2013 तक दिल्ली की मुख्यमंत्री रही। श्रीला दिक्षित 1990 में अपने 82 साथियों के साथ 23 दिनों तक जेल में रही थी। वो अपने 82 साथियों के साथ महिलाओं के खिलाप हो रहे अक्तैचारों के लेकर आंदूलन कर रही थी। उनके आंदूलन के बाद हजारों लोग उतरप्रदीश की सड़कों पर उनके समर्थन में उतराये थे। वहीं 1970 के दशक में महिलाओं के लिए दू हॉस्टल स्थापित करने में उनका एहम योगदान माना जाता है। तो खुछ ऐसा था श्रीला दिक्षित का जीवन और उनका राजनीतिक सफर। श्रीला दिक्षित ने एक लंबा समय राजनीती में बिताया। वो तीन बार दिल्ली की मुख्य मंत्री भी रही। राजनीती में रहने के दौरान उनके लिए फैसलों की वज़र से भारती जन्मानस उन्हें लंबे समय तक याद रखेगी